कांग्रेस अध्यक्ष पद से राहुल गांधी के इस्तीफे की पेशकश और उस पर अड़े रहने के फैसले को लेकर अब social media पर भी तूफान आया हुआ है। तरह तरह की मीम्स के बीच ख्यात लेखिका shobha de ने भी उन पर निशाना साधा है। इसमें राहुल गांधी को सलाह भी दी गई है तो bjp पर जबरदस्त तंज भी की गई है। गौरतलब है कि इससे पहले shobha de sunny deol की लोकसभा चुनाव जीतने पर अपने ट्वीट के जरिए सनी के प्रशंसकों के निशाने पर आ गई थी। राहुल गांधी के कांग्रेस अध्यक्ष पद छोड़ने पर अड़े रहने के फैसले पर राजनीतिक गलियारों में तो कानाफूसी है ही, कांग्रेस के नेताओं समेत राहुल गांधी के हितैषी और शुभचिंतक भी उनसे इस्तीफे के फैसले पर दोबारा विचार करने को कह रहे हैं। उन्हें pm पद का योग्य उम्मीदवार बताने वाले डीएमके अध्यक्ष M.K.stalin ने भी उनसे अपना निर्णय बदलने को कहा है। इससे पहले तमिल सिनेमा के सुपरस्टार rajnikant भी राहुल गांधी को इस्तीफे न देने की सलाह दे चुके हैं। इसी कड़ी में एक नाम लेखिका shobha de का भी जुड़ गया है। shobha de के चिर परिचित अंदाज में जारी ट्वीट को social media पर खूब पढ़ा भी जा रहा है। उन्होंने लिखा है, राहुल गांधी जाए या रहे की फर्क पैंदा, उन्हें जाने दो न। उनके साथ सहमत हूं, बिल्कुल भी यू टर्न नहीं। छुट्टियों का समय अस्थायी तौर पर उन्होंने इसे हासिल किया है। चौकीदारों को उनका काम करने दो, भारत देख रहा है। इस तरह shobha de ने कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पर कमेंट करने के साथ ही चौकीदारों को लेकर भी तंज कसा है। गौरतलब है कि shobha de अक्सर अपने ट्वीट को लेकर चर्चा में रहती हैं। इससे पहले उन्होंने pm narendra modi के रडार और बादल वाले बयान पर चुटकी ली थी। हाल ही में shobha de ने RJD, aap और JDS को लेकर तंज कसा था और ट्वीट किया था, sunny deol जीत गए, hemamalini जीत गई। आम आदमी पार्टी, JDS और RJD से ज्यादा सांसद तो dharmendra के घर में हैं।